Hello everyone, welcome to my channel. दोस्तों, आज मैं tataQ जो कि Quick Quisine है, यानी कि readytoeat आइटम्स हैं जो कि tata द्वारा प्रस्तुत किए गए, उनका रिव्यू करने जा रही हूँ। दोस्तों, आप देख सकते हैं ये कुछ इस तरीके की पैकेजिंग में आता है, वैसे ही जैसा कि फ़्लाइट्स में रेडीमेड फूड अवेलेबल होता है, जिनको आप बहुत ही कम टाइम में रेडी कर सकते हैं। दोस्तों, तो 99 रुपीज़ इनकी पर पैक वैल्यू है और इसमें आपको बहुत सारे वैरायटी मिल जाएंगी। क्योंकि मैंने ये Schezwan noodles with veggies ही ट्राई किया है, इसलिए मैं इसको, आ, मैं आप सबको इसके बारे में बता रही हूँ। दोस्तों, जहाँ तक पैकेजिंग की बात करते हैं तो जैसा आप फोटो पे देख पा रहे हैं, कुछ ऐसी ही पैकेजिंग में आता है ये, और बाहर पेपर का कार्टन होता है और अंदर होता है एक आ, प्लास्टिक का कंटेनर जिसमें ये प्लेस होता है। ये फोटो में आप देख सकते हैं। और साथ ही साथ ये एक टिश्यू पेपर और फोक भी देते हैं, सो that आप जो भी प्रोडक्ट है उसको अच्छी तरीके से कंज्यूम कर सकें। और इसको आप एक से दो मिनट के अंदर ही रेडी कर सकते हैं दोस्तों, जैसा कि उसमें इसमें सिक्स सिक्सटी सेकेंड्स लिखा हुआ है। हालांकि प्रैक्टिकली इसे पैकेज रेडी करने में थोड़ा सा अलग टाइम लगता है। और जब आप इस कार्टन को खोलते हैं तो कुछ इस तरीके की पैकेजिंग आपको मिलती है और अंदर प्लास्टिक का कार्टन होता है, ऊपर ये प्लास्टिक के एक रैपर से रैप्ड होता है और इसमें सारे कुकिंग इंस्ट्रक्शंस लिखे होते हैं। दोस्तों, आप चाहें तो इसे माइक्रोवेव में रेडी कर सकते हैं या फिर आप इसे उबलते पानी में थोड़ी देर के लिए सोक कर सकते हैं। तो ओपन हीट एंड ईट, इसमें लिखा है माइक्रोवेव में 60 सेकेंड्स के लिए हीट करना है, लेकिन यदि आपके पास माइक्रोवेव नहीं है तो आप इसे नॉर्मल उबलते हुए पानी में भी पैकेट को तीन से पाँच मिनट तक के लिए सोक करेंगे तो आपका जो प्रोडक्ट है वो रेडी हो जाएगा। दोस्तों, जहां तक इसकी रिव्यूज़ की बात करते हैं तो इस बार tata ने डेफिनेटली बहुत ही ज़्यादा निराश किया है। मैंने पैकेट परचेज किया था और वो बिल्कुल भी खाने योग्य नहीं था, स्वाद काफ़ी ज़्यादा ख़राब था और एक अजीब सा स्वाद आ रहा था जो कि प्रिजर्वेटिव का था, तो प्रोडक्ट अच्छा नहीं है। तो गाइज़, मैंने इसे tata का ब्रांड देख के ख़रीदा था, जो जिसने मुझे इस बार बहुत ही ज़्यादा निराश किया। हालांकि मैं tata के बहुत सारे ब्रांड से बहुत ज़्यादा हैप्पी हूँ, लेकिन ये tataQ जो है यानी कि Quick Quisine, इसने मुझे बहुत ज़्यादा निराश किया है। मुझे तो एटलीस्ट इसका स्वाद बिल्कुल भी पसंद नहीं आया और मैं इसे बिल्कुल भी रेकमेंड नहीं करती हूँ। दोस्तों, इसमें काफ़ी ज़्यादा जो प्रिजर्वेटिव्स हैं उनका आपको एक टेस्ट महसूस होता है, नेचुरल टेस्ट बिल्कुल भी नहीं आता। हालांकि इसमें वेजिटेबल वगैरह मिली हुई हैं, लेकिन वो बात नहीं लगती है जो कि आपको रेडीमेड चीज़ों में काफ़ी निराश करता है ये प्रोडक्ट। तो मैं इसे रिकमेंड नहीं करती हूँ। वीडियो पसंद आएगी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, फ्रेंड्स एंड फैमिली।